नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, नवरात्रि नौ दिनों का त्यौहार है और इन दिनों में दुर्गा माँ के नौ रूपों की पूजा की जाती है। माँ आदिशक्ति दुर्गा के हर स्वरूप की महिमा निराली है। तो चलिए जानते हैं माँ के नौ स्वरूपों के बारे में विस्तार से। नवरात्रि के प्रथम दिन माँ Shailaputri का पूजन किया जाता है। ये maa durga का प्रथम स्वरूप है। ये राजा हिमालय अथवा शैल की पुत्री है, इसी कारण ये Shailaputri कहलाती है। ये वृषभ पर विराजती है। इनके दाहिने हाथ में त्रिशूल तो बाएं हाथ में कमल धारण करती है। प्रथम दिन इनके पूजन से ही भक्त के नौ दिन की यात्रा आरंभ होती है। maa durga के नौ स्वरूपों में माँ Brahmacharini द्वितीय स्वरूप है। Brahmacharini अर्थात तप का आचरण करने वाली। इन्होंने भगवान शिव को पति रूप में प्राप्त करने के लिए कठोर तप किया था, इसलिए ये Brahmacharini कहलाई। माँ Brahmacharini का स्वरूप अत्यंत ज्योतिर्मय है। इनके बाएं हाथ में कमंडल सुशोभित है तो दाहिने हाथ में ये माला धारण करती है। इनकी उपासना से साधक को सदाचार संयम की प्राप्ति होती है। नवरात्रि के तीसरे दिन माँ Chandrakanta का पूजन होता है। ये maa durga की तृतीय शक्ति है। इनमें ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों की शक्तियाँ समाहित हैं। इनके मस्तक पर अर्धचंद्र सुशोभित है, इसी कारण ये चंद्रघंटा कहलाती है। इनके घंटे की ध्वनि से सभी नकारात्मक शक्तियाँ दूर भाग जाती है। इनके रंग स्वर्ण के समान चमकीला है। ये सिंह पर विराजती है। माँ Chandrakanta का स्वरूप भक्तों के लिए अत्यंत कल्याणकारी है। नवरात्रि के चौथे दिन maa durga के चतुर्थ स्वरूप Kushmanda माता की पूजा का विधान है। इनकी मंद हंसी से ही ब्रह्मांड का निर्माण होने के कारण इनका नाम Kushmanda पड़ा। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार जब चारों ओर अंधकार ही अंधकार था, तब माँ की ऊर्जा से ही सृष्टि का सृजन हुआ था। माँ Kushmanda के आठ भुजाएं हैं। वे इनमें धनुष, बाण, कमल, अमृत, चक्र, गदा और कमंडल धारण करती है। माँ के आठवें हाथ में माला सुशोभित रहती है।
ये भक्त को भवसागर से पार उतारती है और उसे लौकिक परालौकिक उन्नति प्रदान करती है। नवरात्रि के पांचवें दिन maa durga के पंचम स्वरूप स्कंद माता का पूजन किया जाता है। ये अपनी गोद में कुमार कार्तिकेय को लिए हुए है और कार्तिकेय का एक नाम स्कंद है, इसी कारण ये स्कंद माता कहलाती है। ये कमल के आसन पर विराजती है और इनका वाहन है सिंह। इनका स्वरूप स्नेहमय और मन को मोह लेने वाला है। इनकी चार भुजाएं हैं, दो भुजाओं में कमल सुशोभित है तो वहीं एक हाथ वर मुद्रा में रहता है। माँ एक हाथ से अपनी गोद में स्कंद कुमार को लिए हुए है। स्कंद माता सदैव अपने भक्तों का कल्याण करने के लिए तत्पर रहती है। नवरात्रि में छठे दिन maa durga के षष्ठम स्वरूप माँ कात्यायनी की आराधना की जाती है। इन्होंने कात्यायन ऋषि की तपस्या से प्रसन्न होकर उनके घर पुत्री रूप में जन्म लिया था और ऋषि कात्यायन ने ही सर्वप्रथम इनका पूजन भी किया था। इसी कारण इनका नाम कात्यायनी पड़ा। माँ कात्यायनी का स्वरूप तेजमय और अत्यंत चमकीला है। इनकी चार भुजाएं हैं। दाहिनी तरफ का ऊपर वाला हाथ अभय मुद्रा में रहता है तो वहीं नीचे वाला हाथ वर मुद्रा में है। बाईं ओर के ऊपर वाले हाथ में माँ तलवार धारण करती है तो वहीं नीचे वाले हाथ में कमल सुशोभित है। माँ कात्यायनी का वाहन है सिंह। इनकी साधना से इस लोक में रहकर भी अलौकिक तेज की प्राप्ति होती है। maa durga के सप्तम स्वरूप को कालरात्रि कहा जाता है। नवरात्रि में सप्तमी तिथि को इन्हीं की पूजा अर्चना की जाती है। इनका स्वरूप देखने में प्रचंड है, लेकिन ये अपने भक्तों के सदैव शुभ फल प्रदान करती है। पौराणिक कथा के अनुसार रक्त बीज नामक राक्षस का संहार करने के लिए माँ ने ये भयानक रूप धारण किया था। इनकी पूजा करने से भक्त सभी तरह के भय से दूर हो जाता है। ये दुष्टों का विनाश करती है। maa durga के आठवें स्वरूप को महागौरी कहा जाता है। दुर्गाष्टमी के दिन माँ महागौरी की पूजा आराधना की जाती है। पौराणिक कथा के अनुसार इन्होंने भगवान शिव को पति रूप में प्राप्त करने के लिए कठिन तपस्या की थी, जिसके कारण इनका शरीर काला पड़ गया था।
भगवान शिव ने प्रसन्न होकर इन्हें गौर वर्ण प्रदान किया, इसलिए ये महागौरी कहलाई। ये श्वेत वस्त्र और आभूषण धारण करती है, इसलिए इन्हें श्वेतांबर धरा भी कहा जाता है। इनकी चार भुजाएं हैं। दाहिनी ओर का ऊपर वाला हाथ अभय मुद्रा में रहता है, तो वहीं नीचे वाले हाथ में माँ त्रिशूल धारण करती है। बाईं ओर के ऊपर वाले हाथ में डमरू रहता है, तो नीचे वाला हाथ वर मुद्रा में रहता है। इनकी पूजा से पूर्व संचित पाप कर्म भी नष्ट हो जाते हैं। ये अमोघ फलदायिनी है और भक्तों का कल्याण करती है। नवरात्रि में नवमी तिथि यानी अंतिम दिन maa durga के नौवें स्वरूप माँ सिद्धिदात्री का पूजन किया जाता है। इनके नाम से ही पता चलता है सिद्धियों को प्रदान करने वाली। इनकी पूजा से भक्त को सिद्धियों की प्राप्ति होती है। धार्मिक कथाओं के अनुसार भगवान शिव को इन्हीं से सिद्धियों की प्राप्ति हुई थी और इन्हीं की अनुकंपा से भगवान शिव का आधा शरीर देवी अथवा नारी का हुआ, जिसके बाद वे अर्धनारीश्वर कहलाए। ये कमल के फूल पर विराजती हैं और इनका वाहन है सिंह। इनकी उपासना से भक्त की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। आशा करती हूँ कि maa durga के नौ रूप और उनके आराधना पर मेरा ये वीडियो सफल रहा। नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।